हेलो एवरीवन, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कटिंग से हम मल्टीप्लाई कैसे करते हैं प्रेमना को। तो आपके सामने जो कटिंग रखी हुई है, ये देखिए हमने सॉइल में लगाई थी तो उसमें ये रूट्स आ गई हैं। रूट्स को मैंने थोड़ा सा कट कर दिया, ट्रिम कर दिया है उनको। अब मैं क्या करूँगा कि इससे भी कटिंग से फिर वापस से कटिंग्स बनाऊँगा मैं। हम इसको इस पर्टिकुलर प्लेस से, इस पर्टिकुलर प्लेस से यहाँ से काट लेंगे और इस पार्ट को जो इसमें जड़ें आ गई हैं इसको अलग ग्रो करेंगे और इस पार्ट को फिर से ग्रो करेंगे। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये देखिए मैंने मैंने काट लिया है और उसका ऊपर का पार्ट ये है, उसका ऊपर का पार्ट मैंने काट लिया तो ये अलग से ग्रो हो जाएगी और ये अलग से। तो अब इसका एक bonsai अलग बन जाएगा और इसका एक bonsai अलग बन जाएगा। ऐसे हमने देखिए अब दो तीन कटिंग कर रखी है, ये ऐसे कट करके हम लोग ऐसे कर लेंगे। जैसे ये इसकी जड़ें कट करके इतना पार्ट निकाल लेंगे और फिर ऊपर का पोर्ट पार्ट अलग अलग से ग्रो कर लेंगे। एक छोटा सा आपके सामने दिखाता हूँ, यहाँ पे एक bonsai ये तैयार हो रहा है। आप शेप देखिए कितना शानदार शेप है इसका। ऑल्दो ये कोकोपीट में हमने लगाया है, जड़ें इसके अंदर अभी आई नहीं है, तो जब जड़ें आ जाएंगी तब इसको हम फाइनल सॉइल में लगाएंगे। बट अब भी वायरिंग और सब चीज़ों का टाइम नहीं है क्योंकि अभी जो इसकी ब्रांचेज हैं वो बहुत ज़्यादा थिन है, तो इसको बैंड नहीं कर सकते। बट जब बैंड करेंगे जड़ें आ जाएंगी और इसको फिर हम फाइनल सॉइल में लगाएंगे। तो एक बार मैं सॉइल मिक्स भी बता देता हूँ क्विकली। सॉइल मिक्स आप देख लीजिए, हमेशा जो आपको बताता हूँ मैं सेवेंटी परसेंट वही अपना जो ईंट का चूरा हमको मिलाना है, कुछ कोयला है इसमें और बाकी जो है वो अपना गार्डन सॉइल है। गार्डन सॉइल भी स्पेशली रेड सॉइल है इसमें, क्योंकि प्रेमना को थोड़ा सा जो रेड सॉइल ज़्यादा पसंद होती है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये कटिंग को कट कर दिया है आरी की हेल्प से। ये आरी की हेल्प से हमने इसको कट कर दिया है। और इसमें एक चीज़ बताना रह गई थी आपको, वो ये कि पॉट जो है वो पॉट दिखा देता हूँ आपको। ये हम लोग ग्रो पॉट्स बोलते हैं, जिसमें नीचे होल्स बहुत होते हैं। तो अब क्या करना है इसमें, ये मैं इस तरह की मैश लगा दूंगा नीचे, जिससे कि एक तो हमारी जो सॉइल है वो सॉइल हमारी ड्रेन आउट ना हो और इसको एयर ज़्यादा मिलती रहे। एयर ज़्यादा मिलने से क्या होता है, आप ये चीज़ ध्यान रखिए, ये थंब रूल है, जितना अच्छा एयर नीचे से एयरिंग सॉइल मतलब अपने सॉइल भी रहेगी और होल्स रहेंगे, उतना रूट्स अच्छे ग्रो करेंगे और plants की हेल्थ उतनी अच्छी होगी। तो आप ये ध्यान रखिए, हमेशा पॉट इस तरीके का यूज़ करिए। जब ये फाइनल प्रोडक्ट होगा, जब फाइनल बन जाएगा ये, तब इसको हम सेरेमिक में लेके आएंगे। तब जब तक कि हमको ज़रूरत नहीं है, हम सेरेमिक पॉट में इसको नहीं लेके आएंगे, हम इस तरीके के पॉट में ही इसको ग्रो होने देंगे।
तो देखिए अब ये कटिंग को हम अलग ग्रो करेंगे, नीचे इधर फंगिसाइड लगाएंगे यहाँ पर, जिससे फंगस ना लगे इसमें, और इसको हम अलग ग्रो करेंगे। फिर सेम जब इसमें जड़ें आ जाएंगी तो इसको भी हम छोटा कट करके, अ, हम एक अलग निकाल लेंगे। और इसके लिए देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, ये सॉइल मिक्स हमको सिर्फ फिल करना है इसके अंदर, बस ये फिल हो गया है। अब इसको इस तरीके से रख के और इसके चारों तरफ सॉइल डाल देंगे और ऊपर इसमें फेविकॉल लगा देंगे जिसमें इसमें फंगस ना लगे। आप चाहें तो फंगीसाइड भी लगा सकते हैं, लेकिन फंगीसाइड मैं इसलिए नहीं लगाता क्योंकि उसका फिर निशान रह जाता है। तो फेविकॉल से एक प्लेन दिखता है हमेशा, तो बाद में हम कटर की हेल्प से उसको फिर इक्विलेट कर लेते हैं तो दिक्कत नहीं आती है। फेविकॉल मेरे हिसाब से बेस्ट है, वो लगाइए आराम से, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो प्लीज़ बताइएगा कमेंट्स करके आपको कुछ और जानना है तो।